Good morning friends, good morning stenography में आपका स्वागत है और आज का डिक्टेशन है जीएमएस दो सौ बहत्तर। इसमें आपको मिलेंगे दो डिक्टेशन, अस्सी और सौ। अस्सी आपको दिया जाता है हिंदुस्तान से और सौ दिया जाता है जागरण से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करेंगे अस्सी शब्द प्रति मिनट। स्टार्ट होगा ठीक तीन सेकंड बाद। लद्दाख सीमा पर भारत और चीन के बीच जो समस्या खड़ी हुई है उसके फौरी निदान की कोशिशें जारी हैं, मगर इससे इतर भी कई मोर्चे हैं जिन पर दोनों देशों के बीच तल्खियाँ बढ़ सकती हैं। डिजिटल क्षेत्र में उनसठ चीनी ऐप को प्रतिबंधित करके नई दिल्ली ने बीजिंग को यह साफ कर दिया है कि अब वह उससे बहुत सदाशयता की उम्मीद ना रखे। इस बीच एक खबर यह आ रही है कि चीनी कंपनियां तीसरी पार्टी के जरिए भारतीय बाजार में अपना निवेश और उत्पादों का प्रवाह बढ़ाने में जुटी हैं और इसके लिए वे सिंगापुर व हांगकांग जैसे देशों के व्यापारिक मार्ग का इस्तेमाल कर रही हैं। जाहिर है इन देशों के साथ हमारा मुक्त व्यापार समझौता है और इसके अलावा भी अनेक द्विपक्षीय करार हैं। यदि ऐसा है तो यह न सिर्फ अवैध कारोबार है बल्कि यह हमारे घरेलू उद्योगों के हितों को नुकसान पहुंचाने वाली धूर्तता है। Federation of Indian export organisation के आंकड़े भी इस बात की साफ संकेत दे रहे हैं। इसके मुताबिक पिछले साल चीन के साथ अपने व्यापार घाटे को भारत ने जितना पाटा था, लगभग उतना ही हांगकांग के साथ उसका व्यापार घाटा बढ़ गया, यानी भारत का सारा लाभ शून्य हो गया। सिंगापुर के मामले में भी आंकड़े ऐसे ही इशारे कर रहे हैं। उम्मीद है वाणिज्य मंत्रालय नई पृष्ठभूमि में इसका संज्ञान लेगा और सरकार समुचित कार्रवाई करेगी। यह कोई ढकी छिपी बात नहीं है कि पिछले कई वर्षों से दुनिया के बड़े बाजारों पर कब्जा करने के लिए चीन हर मुमकिन कोशिश कर रहा है। एशिया और अफ्रीका के छोटे छोटे देशों को बड़े कर्ज देकर या तरह तरह की परियोजनाओं में निवेश के ज़रिए वह पहले ही अपना आर्थिक उपनिवेश बना चुका है। पर बड़े बाजारों में उसकी दाल गल नहीं रही। अमेरिका ने टैरिफ वार छेड़कर उसे काफ़ी हद तक झुकने को बाध्य भी किया है। ऐसे में भारतीय बाजार में यदि चीन चोर दरवाजे से घुसने में कामयाब हुआ तो हमारे घरेलू उद्योग धंधों को वह काफ़ी आघात पहुँचा सकता है। खासकर लघु एवं मध्यम श्रेणी के उद्योगों के लिए उसके उत्पादों का सामना करना असंभव हो जाएगा। बड़े पैमाने पर रोज़गार पैदा करने की चुनौती झेल रहा देश इस स्थिति से निपटने के लिए तैयार नहीं है। अंतर्राष्ट्रीय राजनय के अपने तकाजे होते हैं। हम कई बार मित्र देश के साथ भी कुछ मसलों पर इत्तेफाक नहीं रखते और अपनी अलग राह चुनते हैं। चीन पड़ोसी है, मित्र देश नहीं। वह हमारे लिए लगातार चुनौतियाँ खड़ी कर रहा है, न सिर्फ वैश्विक मंचों पर बल्कि प्रकारांतर से करीबी पड़ोसियों के मामले में भी। अब हमारे आर्थिक हितों को चोर दरवाजे से नुकसान पहुँचाने की बातें आ रही हैं। इसलिए वक्त आ गया है कि उससे जुड़े तमाम मोर्चों पर पैनी निगाह रखने और त्वरित फैसले में समर्थ एक मुकम्मल विंग का गठन किया जाए। भौगोलिक सीमाओं के अलावा डिजिटल दुनिया व अन्य आर्थिक क्षेत्रों में भी बेकाबू हो रही चीनी महत्वाकांक्षाओं को लगाम लगाने का यही सबसे मुफीद वक्त है। चीन के साथ अपने व्यापार घाटे को कम करने की कवायदों को गति देने के अलावा हमें उन छिद्रों को भी बंद करने की ज़रूरत है जिधर से हमारे हितों को हानि पहुंच रही है। बीजिंग को समझना ही होगा कि भारत अब उसके किसी छल का शिकार नहीं बन सकता। तो ये था 80 शब्द प्रति मिनट और अब समय है 100 शब्द प्रति मिनट का। 100 WPM का सोर्स आप डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हैं। और रही बात आउटलाइंस की और पीडीएफ की, तो आप व्हाट्सएप Telegram को ज्वाइन कीजिए, वहाँ पर आपको ये सब मिल जाएगा। व्हाट्सएप पे भी आप डिस्कस भी कर सकते हैं। व्हाट्सएप आउटलाइन 1 एंड 2 करके दो ग्रुप बनाए गए हैं जिनमें आप आउटलाइन सेंड कर सकते हैं और पूछ भी सकते हैं। इसके अतिरिक्त और कोई अन्य प्रश्न हो तो वो भी आप पूछ सकते हैं। ब-, बस आपको चैटिंग, बेवजह की चैटिंग नहीं करनी है, अदरवाइज़ आपको निकाल दिया जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। 100 WPM स्टार्ट होगा ठीक 3 सेकंड बाद। इससे खराब बात और कोई नहीं हो सकती कि कई राज्य गरीबों को मुफ्त दिए जाने वाले अनाज के वितरण में हीला हवाली दिखा रहे हैं। केंद्रीय खाद्य एवं उपभोक्ता मामलों के मंत्री रामविलास पासवान तो यहाँ तक कह रहे हैं कि आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटक, तेलंगाना आदि राज्य प्रवासी मजदूरों को वितरित किए जाने वाले अनाज का भंडार उठाने से ही इनकार कर रहे हैं। इसका सीधा मतलब है कि ये राज्य इसकी चिंता करना जरूरी नहीं समझ रहे कि रोजगार के अभाव में बड़े शहरों से अपने गांव घर लौटे मजदूर भूखे पेट ना रहें। यह घोर संवेदनहीनता ही नहीं, गरीब विरोधी रवैया भी है। राज्यों के ऐसे रवैये के बाद यह सवाल उठना स्वाभाविक है कि प्रधानमंत्री ने गत दिवस पीएम गरीब कल्याण अन्न योजना को नवंबर माह तक विस्तार देने की जो घोषणा की वह सही तरह ज़मीन पर उतर पाएगी या नहीं।
क्योंकि यह योजना मार्च से ही लागू है, इसलिए यह सवाल उठना भी स्वाभाविक है कि क्या उस पर ढंग से अमल किया जा रहा है। यह सवाल इसलिए क्योंकि इस योजना पर अमल के बाद यह सामने आया था कि कुछ राज्यों में प्रवासी मजदूरों को मुफ्त अनाज देने में सुस्ती का परिचय दिया जा रहा है। इससे बड़ी विडंबना और कोई नहीं कि गरीब हितैषी बनने दिखने के लिए कई राजनीतिक दल यह आरोप तो लगाते हैं कि मोदी सरकार गरीबों की पर्याप्त चिंता नहीं कर रही है, लेकिन वे उनके हित की योजना को आगे बढ़ाने में आनाकानी भी करते हैं। आखिर यह हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और वाली कहावत चरितार्थ करना नहीं तो और क्या है। रामविलास पासवान को जिस तरह यह कहना पड़ा कि राज्य सरकारें गरीबों को दिए जाने वाले अनाज का अगले पाँच महीने का भंडार भारतीय खाद्य निगम के गोदामों से उठाने में कोताही ना करें, उससे राज्यों के ढुलमुल रवैये की ही पुष्टि होती है। तथ्य यह भी है कि कई राज्यों ने अनाज उठा तो लिया है, लेकिन उसे वितरित करने में ढिलाई बरत रहे हैं। राज्यों के ऐसे रवैये के बाद इसे और आसानी से समझा जा सकता है कि एक देश एक राशन कार्ड की महत्वाकांक्षी योजना को देश भर में लागू करने में देरी क्यों हो रही है। अगर यह योजना समय रहते पूरे देश में लागू हो गई होती तो शायद इतनी बड़ी संख्या में मजदूरों को पलायन नहीं करना पड़ता। बेहतर हो केंद्र सरकार 80 करोड़ लोगों को अपने दायरे में लेने वाली पीएम गरीब कल्याण अन्न योजना को सही ढंग से लागू कराने के लिए राज्यों पर न केवल दबाव बनाए बल्कि उनकी निगरानी भी करे। तो ये था हंड्रेड WPM जो कि समाप्त हुआ। ऐसे स्पीच आपको मिलती रहेगी रेगुलरली, इसके लिए आपको कनेक्ट रहना पड़ेगा, अपडेट भी रहना पड़ेगा। तो डिस्क्रिप्शन चेक करना ना भूलें, वहाँ पर आपको और भी यूज़फुल वीडियोस के लिंक मिल जाते हैं और इसके अलावा व्हाट्सएप Telegram चैनल के लिंक भी हैं।
और यदि आप इसको ट्रांसलेट करना चाहते हैं तो वैसे कर सकते हैं, वॉइस के ज़रिए भी मैचिंग कर सकते हैं। रही बात पीडीएफ की तो बता दिया गया है कि आपको पीडीएफ Telegram पर, व्हाट्सएप पर मिल जाता है, वहाँ से आप प्राप्त कर सकते हैं। और अगर आप डिले ज्वाइन करते हैं तो हो सकता है आपको पीडीएफ ना दिखाई दे, तो नेक्स्ट डे आपको नेक्स्ट डिक्टेशन की पीडीएफ जरूर मिल जाती है, क्योंकि व्हाट्सएप में क्या होता है कि जिस दिन जो भी चीज़ शेयर की जाती है वो न्यू मेंबर्स को विजिबल नहीं होती। तो अगर आपको नहीं दिखती है तो अब हर बार हर मेंबर के जुड़ने पर तो सेंड करना पॉसिबल नहीं होता, इस वजह से परेशान होने की आवश्यकता नहीं है।